हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? यस, हम लोग आज स्टार्ट करने जा रहे हैं LECTURE3 LOGARITHMS। मैं लॉग की प्रिंसिपल PROPERTY आपको बता चुका था, आज हम लोग PROPERTY बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। Yes, first question, number of solution of the equation log 4 x minus 1 equal to log 2 base x minus 3। ये सेम क्वेश्चन आईआईटी में पूछा गया था। तो स्टार्ट करते हैं, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। हम लोग दोनों नंबर को तभी कंपेयर कर पाएंगे जब नंबर का बेस सेम होगा। तो मैं क्या लिख सकता हूं इसको, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, log 2 की पावर 2, और अगर हम लोग इसको आगे लेके आएंगे तो 1 बाई टू बन के आएगा। ये हो जाएगा हमारे पास x minus 1 और ये लिखा हुआ है log base 2 x minus 3। अब हम लोग इसको लिख सकते हैं क्या, root x minus 1 yes one by two इधर चला जाएगा तो पावर बन के आएगा और ये बन जाएगा log 2 base x minus 3। दोनों को आप कंपेयर कर सकते हैं। अब x minus 1 का root is equal to x minus 3। आपने बोथ साइड स्क्वेयरिंग कर दिया। जब आपने बोथ साइड स्क्वेयरिंग किया तो ये हमारे पास बन के आएगा x minus 1, ये बन के आएगा x square plus nine minus six x. ये हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर। यस, इसको इधर लेके जाएंगे तो कितना हो जाएगा x square minus seven x plus ten equal to zero. अब हम लोगों ने इसको फैक्टराइज किया तो x minus five x minus two equal to zero. X की वैल्यू हमारे पास दो आ गई है, टू एंड फाइव। आपसे पूछा गया था नंबर ऑफ सॉल्यूशन, तो आप क्या बोलते कि सर 2 आंसर आए हैं तो आपके पास नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने हो जाएंगे, 2। बट आप गलत कर देते। यस, 5 आपने रखा, 4 बिल्कुल सही है, 5 आपने रखा, 2 बिल्कुल सही है, बट 2 जैसे ही आप यहाँ पर रखेंगे log 2 base 2 minus 3, yes log 2 base minus 1 हो जाएगा। नेगेटिव नंबर का लॉग डिफाइंड नहीं होता, तो इसका मतलब x की वैल्यू क्या नहीं हो सकती, x is equal to 2 not allowed. तो x is equal to 5 is the only solution. समझ गए क्या आप लोग? तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछे गए थे, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने हो जाएंगे, 1। क्लियर है सबको? यस, आगे बढ़ते हैं। अरे आ रहा है ना। Next question, log 2 plus 16 log 16 base 15, ऐसा कुछ करके हम लोगों को गिवन है। तो स्टार्ट करते हैं, कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को। तो मैं स्टार्ट करता हूं, मैं लिखता हूं इसको log 2, log की PROPERTY लगा देते हैं, तो इसको लिख पाएंगे 16 log 16 minus 16 log 15। Next को हम लोग लिख पाएंगे 12 log 25 minus 12 log 24। Next को हम लोग लिख पाएंगे 7 log 81 minus 7 log 80।
अब क्या कीजिए, जितना आ, हम लोग इसको टू थ्री या फाइव के फैक्टर में ला सकते हैं उतने लाने की कोशिश कीजिए। तो मैं इसको लिख सकता हूँ log टू, यहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया। अब यहाँ पर यस, इसको लिख सकते हैं टू की पावर फोर, फोर आगे आ जाएगा तो ये बन जाएगा sixty four log two minus sixteen. Yes, log fifteen को लिख सकते हैं क्या, log three plus log five, log three plus log five, तो ब्रैकेट के बाद माइनस है तो माइनस आ जाएगा, माइनस सिक्सटीन log फाइव हो जाएगा। यस, इसको लिख सकते हैं क्या, फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर टू आगे आ जाएगा तो ये हो जाएगा twenty four log five minus, yes इसको लिख सकते हैं क्या, twelve log eight minus twelve log three, twenty four को एट प्लस थ्री लिखा, ब्रैकेट के बाद माइनस होने से ये ऐसा आ गया। अब हमारे पास क्या बचा, ये लिख, इसको हम लोग लिख सकते हैं कि थ्री की पावर फोर, क्या लिख सकते हैं इसको, थ्री की पावर फोर, फोर आगे आ जाएगा तो हमारे पास बन जाएगा twenty eight log three. Next क्या लिखा हुआ हमारे पास, minus seven log eighty, log eighty को हम लोग लिख सकते हैं क्या, seven log sixteen, seven log sixteen minus seven log five. Yes, अब देखते हैं क्या बन गया है कुछ। इन दोनों को हम लोग ऐड कर सकते हैं तो हमारे पास बन गया सिक्सटी फाइव log टू। हाँ जी, और कुछ, हाँ ये दोनों को भी ऐड कर सकता हूँ, ये हमारे पास बन गया ट्वेंटी एट log थ्री। इन दोनों को भी ऐड कर सकता हूँ, ये हमारे पास बन गया एट log फाइव। ठीक है जी, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू की पावर थ्री, थ्री आगे आ जाएगा तो हमारे पास आएगा minus thirty six log two plus twenty eight log three. Yes, इसको लिख सकते हैं माइनस का twenty eight log two minus seven log five. देखिए क्या क्या कैंसिल आउट हो गया, ये भी कैंसिल आउट हो गया है। अब हम लोग log टू वाली टर्म एक बार अगेन से ऐड करते हैं तो थर्टी सिक्स, ये सिक्सटी फोर हो जाएगा तो log टू ही बचेगा हमारे पास यहाँ से। अब log फाइव वाली टर्म और कर लेता हूँ तो ये प्लस का log फाइव हमारे पास बचेगा, तो हमारे पास आंसर कितना आ गया, log टेन आ गया। समझ गए, दोनों को मल्टीप्लाई की तो आंसर कितना आ गया, log टेन आ गया। ठीक है जी, बेस हम लोगों को कुछ गिवन नहीं था। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लोग इसको लिख सकते हैं क्या, log टू बेस थ्री। यस, इसको लिख सकते हैं क्या, two log four base nine, three log eight base twenty seven. देखना भैया कैसे लिख रहे हैं हम लोग, आ रहा है ना समझ में।
यस, हम इसको लिख सकते हैं क्या log two base three, yes two बाहर, इसको मैंने लिखा log टू का स्क्वायर, इसको लिखा थ्री का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर आगे आ जाएगा, इसका स्क्वायर नीचे आ जाएगा, माइनस थ्री। इसको लिखा भैया टू की पावर थ्री, इसको लिखा थ्री की पावर थ्री, ये दोनों आगे आ जाएंगे, ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट, तो हमारे पास बन गया log two base three plus two log two base three minus three log two base three. इन दोनों को ऐड किया तो कितना बन गया भैया, log two base three minus three log two base three, दोनों कैंसिल आउट, तो कितना हो गया जीरो। यही हम लोगों को प्रूव करना था। यस, नेक्स्ट की बात करते हैं। Yes, as a standard result भी इसको याद रखें, कई बार डायरेक्ट यूज हो जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में ले लेता हूँ, इसको मैंने लिखा log two log base three का रूट हम लोगों को गिवन है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं क्या, two log base three log two base three का रूट। इस दोनों को डिवाइड करूंगा तो रूट ही तो बचेगा। अब हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं क्या, टू log बेस थ्री की पावर कंप्लीट की power one upon log two base three. Yes, ये वन बन जाएगा, तो ये थ्री की पावर क्या लिखा हुआ है, divided by log two base three. तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर log थ्री बेस टू। यही तो हम लोगों को प्रूव करना था। Yes, as a standard result याद रखें, ए की power root log a base b, b की power log root b base a, किस दोनों आपस में इक्वल होता है, दोनों का डिफरेंस किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल होता है। Yes, next question, prove that बोल सकता है या आपसे इसकी वैल्यू निकालने के लिए बोल सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, कैसे करेंगे, क्या लिख सकते हैं हम लोग इसको, देखिए ध्यान से एक बार। यस, क्या लिख सकते हैं भाई हम लोग इसको, मैंने इसको लिखा log टू बेस ट्वेंटी फोर और इसको लिखा two base ninety six minus इसको लिखा log two base one ninety two और इसको लिखा log टू बेस ट्वेल्व। ऊपर ले गए भाई, ये लिखा हुआ है log two base twenty four, twenty four को लिखा log टू बेस टू और log two base twelve. Log two ninety six को लिखा log टू बेस एट और log two base twelve minus यस, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, 192 को। 192 को मैं 12 वाली फॉर्म में लिख रहा हूँ, तो हम लोग इसको लिख पाएंगे 12, अ, 16 शायद। Yes, log 2 base 16 plus log 2 base 12 लिख पाऊंगा इसको। इंटू क्या लिखा हुआ है, log 2 base 12 लिखा हुआ है। हम लोगों ने क्या किया, log 2 बेस 12 को क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए टी एज्यूम कर लिया। तो log 2 बेस 2 सेम तो 1 होता है, इसको मैंने टी एज्यूम किया है। ये सी कितना हो जाएगा, 2 की पावर 3 हो जाएगा, 3 आगे आ जाएगा। इसको हम लोगों ने टी एज्यूम किया है, ये 4 हो जाएगा, 2 की पावर 4, 4 आगे आ जाएगा। इसको हम लोगों ने टी एज्यूम किया और ये टी लिखा हुआ ही है। दोनों की मल्टीप्लाई की तो कितना आएगा, टी स्क्वायर प्लस का फोर टी प्लस का 3 आएगा, minus t square minus four t आएगा। ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट, कितना आ गया हमारे पास आंसर, 3 आ गया। समझ गए क्या आप लोग? यस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Let a denote the value this when a is equal to 43 and b is equal to 57 and b denote the value of expression this, find the value of a dot b. ऐसा हम लोगों को गिवन है। तो सबसे पहले ए पार्ट सोल्व कर लेते हैं। ए पार्ट में मैंने क्या किया, आप क्या देख पा रहे हैं, दोनों की मैं log की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई कर पाऊंगा, तो इसको मैं लिख पाऊंगा क्या, log 10 a प्लस बी लिखा हुआ है, a माइनस बी लिखा हुआ, तो ये क्या बन जाएगा, a square b square minus a square b square minus minus plus four a plus b हो जाएगा, डिवाइडेड बाई 4 आ जाएगा। इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, 4 से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास बन के आ जाएगा log 10 base a plus b 43 plus 57, ये हमारे पास बन के आ जाएगा log 10 बेस 100। इसको लिखा 10 का स्क्वायर, तो हमारे पास कितना आंसर आ जाएगा, 2 आ जाएगा ए की वैल्यू। अब क्या निकालेंगे हम लोग, बी निकालेंगे। ये लिखा हुआ log 2 6 base 18 3 6 log base 3। Yes, इसको लिखा 2 log 6 बेस 6 और 2 log 6 बेस 3। यस, बेस से हम मल्टीप्लाई करेंगे 18 हो जाएगा भाई, 3 log 6 बेस 3। अब हम लोग क्या करते हैं, ये 2 की पावर 1 प्लस log 6 बेस 3 लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है 3 log 6 बेस 3, 2 की पावर 1 हो जाएगा 2 और ये हो जाएगा 2 की पावर log 6 बेस 3 और 3 की पावर log 6 बेस 3। दोनों की मल्टीप्लाई की तो कितना आ जाएगा, 6 log 6 बेस 3, ये 1 हो जाएगा भाई, तो 2 इंटू 3 कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। ए आपके पास 2, बी आपके पास 6, तो ए डॉट बी आपसे पूछा था, आपका आंसर कितना आ जाएगा, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब लॉग की प्रॉपर्टी से आप लोग अच्छे से क्लियर हो चुकी होंगी। अब मैं थोड़ा डायरेक्ट करने की कोशिश करता हूँ, देखना आप लोग। यस, ये लिखा हुआ है 81 की पावर, हम लोग इसको लिख सकते हैं क्या log nine base five plus three, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या log three base root six divided by four zero nine. ये लिखा हुआ रूट सेवन की power twice of log seven twenty five हो गया, माइनस इसको मैं लिख सकता हूँ क्या फाइव की पावर थ्री, ये ट्वेंटी फाइव लिखा हुआ है, ये सिक्स लिखा हुआ है। इस इसको मैं लिखा नाइन का स्क्वायर, क्या लिखा मैंने नाइन का स्क्वायर, टू यहाँ पर आएगा, टू को मैं इधर ले जा सकता हूँ, नाइन लोग नाइन कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, और फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। थ्री को मैं इधर लेके गया, थ्री लोग थ्री कितना हो गया वन हो गया, और यहाँ पर सिक्स की पावर कितना हो गया हमारे पास three by two divided by कितना हो गया हमारे पास फोर जीरो नाइन। यस, यहाँ पर देखते हैं अब, यस ये हो गया हमारे पास सेवन की power one by two, one by two से वन बाई टू कट गया, लोग सेवन बेस सेवन कितना हो गया वन हो गया, ये हमारे पास कितना बन के आ गया ट्वेंटी फाइव माइनस, यस इसको मैंने लिखा फाइव की पावर थ्री की power two log five six, yes five का जो स्क्वायर आया था मैं इसको इधर लेके आ गया, ये हमारे पास बन गया गया ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्स की power three by two divided by four zero nine. Yes ये लिखा हुआ ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव की पावर थ्री बाई टू इधर चला गया, थ्री बाई टू इधर चला गया, लॉग फाइव बेस वन हो गया, सिक्स की पावर थ्री बाई टू। यस अब हमारे पास क्या लिखा हुआ है ए प्लस बी लिखा हुआ और क्या लिखा हुआ है ए माइनस बी, तो ए का square six twenty five minus B, B का स्क्वायर तो सिक्स की power two one six divided by four zero nine, तो ये आ गया four zero nine divided by four zero nine, cancel out हो गया, कितना आंसर आ गया वन आ गया। समझ गए आप लोग? ये आगे बात करते हैं। Given that log to base a is equal to s, log 4 base b is equal to s square and this equal to this, find the function of s. Start करते हैं। ये सबसे पहले हम लोग a निकाल लेता हूँ, तो a की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई टू की पावर s आ गई। यहाँ से मैं फोर निकाल, यहाँ से मैंने b निकाला, b की वैल्यू आ गई फोर की पावर s स्क्वायर। यहाँ से मैंने एट निकाला तो एट की वैल्यू आ गई हमारे पास सी स्क्वायर की power twice of x cube plus one.
समझ गए आप लोग? तो प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर? ए चाहिए था आपको, बिल्कुल सही है। बी भी आपको चाहिए था, सही है। सी आपको चाहिए था बट सी नहीं मिला। तो यहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं, एट की power s cube plus one divided by two is equal to कितना हो जाएगा, सी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है जी। अब हम लोग क्या करते हैं इसमें, सिंपल है, सी स्क्वायर मेरे पास आ ही चुका है। अब मैं पुट करने की कोशिश करता हूँ। क्या करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। तो वैल्यू पुट करने के लिए क्या करते हैं, देखना सारी वैल्यू अपने पास आ चुकी हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, अपने गिवन क्वेश्चन में जाते हैं, अपने को वैल्यू निकालनी है log two base a square b की पावर फाइव अपॉन सी की पावर फोर की। पुट करना स्टार्ट करता हूँ, देखना log टू ए स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर, समझ गए क्या, ए की पावर टू एस का स्क्वायर करना होगा आपको, तो इसका आप स्क्वायर कर दीजिए। जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या बन के आएगा अपने पास, टू की पावर टू एस हो जाएगा। एस बी की पावर फाइव, दोनों साइड आप पावर फाइव करेंगे तो ये बन के आएगा इंटू फोर की power five s square divided by c की पावर फोर, सी की पावर फोर अगेन इसका स्क्वायर करेंगे तो सी स्क्वायर है, इसका स्क्वायर करेंगे तो अपने पास क्या बन के आएगा, eight twice of s cube plus का टू डिवाइडेड बाई टू। इसको प्रॉपर और लिख देता हूँ मैं, ये हमारे पास लिखा हुआ है log टू बेस, यस ये लिखा हुआ है टू की पावर टू एस, इसको भी मैं लिख सकता हूँ क्या, टू की पावर ये कितना हो जाएगा, टेन एस स्क्वायर हो जाएगा। और ये इसको हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल तो एट की पावर लिख देता हूँ, तो ये बन जाएगा x cube plus one log two base, ये टू की पावर हो जाएगा two s plus ten s square, और इसको हम लिख पाएंगे टू की power three s cube plus three. अब मैं क्या करता हूँ, इसको लिख सकता हूँ क्या, log टू बेस टू की power two s plus ten s square minus three s cube minus three. Log two base two one हो जाएगा जब ये पावर आगे आ जाएगी, तो two s plus ten s square minus three s cube minus three. आपके पास किसका फंक्शन आ गया है, एस का फंक्शन आ गया, वही आपको निकालना था। यस, इस क्वेश्चन में आपके सामने एक ये स्टार्ट लास्ट में आंसर दे सकता है, यहाँ पर आपको ए दे दे या बी या सी और D, A plus B plus C plus D की वैल्यू भी आपसे पूछ सकता था। समझ गए कि आप लोग? यस, आगे बढ़ते हैं।
Yes, if log 3 base 2 log 3 base 2 की power x minus 5 and this are in AP, find the value of x. Yes, same question JEE mains में पूछा गया था। यस, एपी का क्या फंडा होता है, आपने टेंथ class में पढ़ा होगा। अगर ए बी सी तीन नंबर एपी में है तो second minus first common difference, C minus B करूं तब भी क्या मिलने वाला है आपको, कॉमन डिफरेंस मिलने वाला है। यस, बी को इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, twice of B is equal to A C. अगर तीन नंबर एपी में होते हैं तो आप लिख सकते हैं twice of B is equal to A plus C. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसी फंडे से। सेकंड का डबल ऐसा लिख सकते हैं ना हम लोग। इसको मैंने लिखा log 3 बेस 2 की पावर x माइनस फाइव का स्क्वायर। लॉग की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग इसको लिख सकते हैं टू इंटू टू की power x minus seven by two. Yes, दोनों का बेस सेम आ चुका है, अब नंबर को कंपेयर कर सकते हैं और टू की पावर एक्स को एक बार टी अज्यूम कर लिया तो ये लिखा हुआ टी माइनस फाइव का whole square is equal to two into t minus seven by two. Solve करना स्टार्ट करता हूँ तो ये लिखा हुआ है t square plus twenty five minus ten t is equal to two t minus seven, ये t square minus twelve t plus thirty two equal to zero, ये लिखा हुआ t minus eight t minus four equal to zero, t की वैल्यू एक एट आ गई और एक वैल्यू कितनी आ गई फोर, बट टी तो आपको निकालना ही नहीं था। तो टू की power x is equal to eight को कंपेयर किया तो टू की power x is equal to two की पावर थ्री, तो x is equal to three एक सोल्यूशन आ गया। टू की power x is equal to four रखा तो x is equal to two एक सोल्यूशन आ गया। अब x is equal to three और टू की बात कर लेते हैं। यस, एक्स को जब टू रखेंगे तो टू की power four minus five minus one आ जाएगा। इसका मतलब टू तो आपका आंसर आने वाला है ही नहीं, ये तो रिजेक्टेड, इसको तो आपको रिजेक्ट करना ही होगा। समझ गए आप लोग? यस, थ्री अपना आंसर है क्या, यहाँ पर भी ओके है और थ्री यहाँ पर भी ओके है, तो x is equal to three is the only solution for this question. Yes, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, solve the system of equation. Yes, next class में हम लोग रिथमिक इक्वेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड मैंटिसा के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं solve the system of equation. मैंने क्या किया, तीनों इक्वेशन को ऐड कर दिया। जब मैं तीनों इक्वेशन को ऐड किया तो log a base x y z मेरे पास कॉमन आ जाएगा और हमें मिलेगा log a base x plus log a base y plus log a base z is equal to one forty four.
तो log a base x y z हो जाएगा। log की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग ये भी मल्टीप्लाई में हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, log a base x y z is equal to one forty four हो जाएगा। तो बेसिकली ये लिखा हुआ log a base x y z का कंप्लीट का होल स्क्वायर, स्क्वायर को इधर लेके गया तो कितना आ गया, कंप्लीट का होल स्क्वायर लिखा हुआ वन फोर्टी फोर। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास log a base x y z के दो सॉल्यूशन आ गए, एक ट्वेल्व एक and minus twelve. Log a base x y z is equal to minus twelve. Yes, आ गए ना दो सॉल्यूशन। स्टार्ट करते हैं। मैं पहले सबसे पहले ट्वेल्व वाले इस पार्ट से सॉर्ट करता हूँ। यस, फर्स्ट वाली इक्वेशन का मैंने यूज किया तो हमारे पास लिखा हुआ है log a base x, log a base x y z की वैल्यू हमारे पास ट्वेल्व वाई है इक्वल टू फोर्टी एट। तो log a base x is equal to four, x is equal to a की पावर फोर हमारे पास एक सोल्यूशन आ गया। दूसरी वाली इक्वेशन में यूज किया तो हमारे पास आ गया log a base y, मैंने इसको ट्वेल्व पुट किया तो twelve is equal to twelve, तो y is equal to a आ गया, तो z is equal to हमारे पास a की पावर सेवन आ जाएगा। समझ गए आप लोग। सिमिलरली आप अगर जब माइनस ट्वेल्व लेंगे तो आपके पास x का आ जाएगा वन बाई ए की power four, y is equal to one by a and z is equal to one upon a की पावर सेवन आपके पास आ जाएगा। समझ गए? यस, नेक्स्ट class में हम लोग स्टार्ट करेंगे logarithmic equation, characteristics and mantissa वाला पार्ट हम लोग करेंगे। कुछ अच्छे क्वेश्चन और करेंगे लोग पर।